गाजा के अंदर अस्वी लड़ाई सुरंगों के अंदर होनी है और इस्रेल ने सुरंग युद की पूरी तैयारी यहां करनी है इस्रेल ने एक स्पेशल फोर्स और स्पेशल बॉम सिर्फ सुरंग युद के लिए ही बनाए है जब ये सुरंग युद शुरू होगा तो आतंकियों को बहुत बुरी मौत जेलनी होगी क्योंकि इस्रेल सुरंग से बाहर निकलने का रास्ता ही बंद करने वाला है इस्रेल के रक्षा मत्री ने घाजा के अंदर ग्राउंड ओपरेशन को हरी जंडी दे दी है जल्द ही घाजा के अंदर इस्रेल की टैंक आर्मी और ग्राउंड पोर्से जाने वाली है और ऐसे में अब इस्रेल की सेना की सबसे बड़ी परीक्षा होने जा रही है करीब 375 वर किलोमीटर में फैला घाजा इसकी ये सबसे बड़ा मजबूत किला है क्योंकि जितना घाजा उपर नजर आता है उससे कहीं ज्यादा घाजा जमीन के नीचे है घाजा के इन सुरंगों में दो मंजला इमारते होने के दावे किये जाते हैं और इनका रास्ता सुरंगों से होकर खुलता है इन ही सुरंगों के अंदर हमास की अधियार निर्मान की फैक्टरिया है देखिए इस तरह सुरंगों के अंदर हमास ने रॉकेट बनाने की फैक्टरिया लगाई हुई है गावा किया जाता है कि घाजा के अंदर 500 किलोमीटर लंबाई की फैली होई सुरंगे हैं इन सुरंगों के अंदर हमास के आतंकी चुहे की तरह छुपय हुए है और जैसी इस्राइल की सेना गाजा के अंदर भोसेगी, हमास के आतं की इस्राइली सेना पर तूट पड़ेंगे मैं इस वक्त इस्राइल की राजधानी जेरुसेलम के ओल्ड सिटी के पास हूँ इसरेल के अंदर सुबा से ही रॉकेट से हमले हो चुके हैं दरसल गाजा के अंदर से सुरंगो का यूद कोई नया यूद नहीं है 2006 में भी इसरेल ने गाजा में सुरंगो को नश्ट किया था लेकिन अब ऐसा दावा किया जा रहा है कि वहाँ सुरंगों की संख्या बढ़ चुकी है और यही एक बड़ी चुनोती बनकर इस्रेयल की आर्मी के लिए उभरी है इस्रेयली डिफेंस फोर्स के पास सुरंगों को ढूनने, बंदखों को छोड़ाने, सुरंगों को साफ करने, निश्क्या करने और नश्ट करने की ख्षमता है इस्रेयली आर्मी के पास यह लोम युनिट है जो की सिर्फ सुरंगों को ढून्ट कर उनको आतंकियों समेत नश्ट करने में ही माहिर मानी जाती है यालोम इसरेल की विशिष्ट कमांडू यूनिट है जो सुरंगों को कोचने, साफ करने और नष्ट करने के लिए जानी जाती है यालोम सुरंगों पर बार करने वाली दुनिया की सबसे बड़ी सेना मानी जाती है याहलोम ने ऐसे special dogs unit तयार कर रखी है जो सुरंग के अंदर भुस कर इस्रैल की सीना की मदद करती है याहलोम के पास सुरंग ढूनने के लिए हवाई sensor मौचूद है जमीन के अंदर drilling करके भी याहलोम आतंकियों का खात्मा करने में माहिर मानी जाती है सुरंगों को विस्फोट करके खत्म करने के लिए याहलोम के पास कई विशेश बंब भी है इस्रैल के पास ऐसे कई बॉल्डोसर भी हैं जो सुरंगों के दर्वासों को सील करके आतंकियों को जिन्दा दफन भी कर सकते हैं साल 2017 में आपलेशन नौदन शील के दोरान इस्रैल के उत्तरी सीमा पर कई सुरंगों की खोज की गई थी ये सुरंगे हेजबुल्ला के थी तो इस्रैल डिफन्स फोर्स में सुरंगों को बंद करने के लिए ड्रक भर कर हजारों टन गीले सेमेंट सुरंग के अंदर डाल दिये थे आतंच्यों को बहुत बोरी मौत मारमे के लिए कई बार इस्रैल की सेना इन सुरंगों के अंदर सीवर का गंदा पानी भी डाल चुकी है इस्रेल की आर्मी के लिए सबसे आसान है समंदर के खारा पानी इन सुरंगों के अंदर ढालना क्योंकि घाजा समंदर के किनारे पर बसा है फिर भी कई कारों से हमास की सुरंगों को ढूंडना और उन्हें नश्ट करना भी कोई साधारन मामला नहीं होगा मिसाल के लिए याद कीजे अफगानिस्तान के पहाड़ी और कम आबादी वाले इलाके में जब अमेरिका जंग लड़ रहा था इसरैल के लिए सुरंगों में सीधा एक्शन इसलिए भी मुश्किल है चोंकि इसरैल की आर्मी ने घाजा में घेरे बंदी की शुरुआत में ही कुछ शापे घाजा के अंदर मारे थे और इसके बाद आईडियक ने ही ये अनुमान लगाया था कि शायद आतंकवादी बंधक नागरिकों को उस सुरंगों के अंदर ले गए हैं ऐसे में किसी भी सुरंग को बेरहमी से ठोल डालने के लिए इसरैल मानसिक रूप से कितना तयार है ये भी देखना होगा कुछ ऐसी रिपोर्ट्स भी आई है जिन में दावा किया गया है कि इसरैल में ऐसे बंब बनाए है जो जमीन के उपर नहीं फटते हैं बलकि वो जमीन के कई फीट अंदर जाकर फटते हैं ऐसे में मोटी कंक्रीट से बनी सुरंग की दीवार भी फट सकती है और सुरंग इन नश्ट भी हो सकती है आतंग की इन सुरंगों को नश्ट करना भी इसरैल की सेना का एक प्रमुक लक्ष है साल 2008 और साल 2014 में जमीनी अभियानों में इस्रैल सुरंगों को नश्ट भी कर चुका है इस्रैल को उम्मीद थी कि गाजा में हमास ने करीब 500 किलो मीटर तक सुरंगे बना रखी है इस्रैल का दाबा है कि इनमें से करीब 90 किलो मीटर की सुरंग को वो नश्ट कर चुका है यानि इस्रैल के पास पहले से सुरंगों को नश्ट करने का अनुभा मौझूद है गाजा के अंदर इन सुरंगों के वज़े से अगर इजरेल ने गाजा पर भारी तीवरता के बंबरसा है तो इससे आम लोगों को नुकसान हो सकता है यही वज़े है कि उत्तर गाजा को इजरेल ने खाली करवा लिया है संयुक्त राश्री की ही माने तो उत्तर घासा से 10 लाग से ज़ादा लोग दक्षन घाजा की तरप जा चुके है गाजा के अंदर पानी की सप्लाई का हल बहुत बुरा है अब तो फिलिस्तीन के अखबारों ने भी ये दावा किया है कि पानी की कमी की वज़े से गाजा के लोग नहा नहीं पा रहे हैं जिसकी वज़े से त्वचा की बीमारिया होने लगी है एजिप्ट के पास मौजूद वो रफा क्रॉसिंग जिसके बाहर सैक्रों की संख्या में पूरी दुनिया से आये राहत समगरी के ट्रक खड़े है वहाँ पर भी वार गेम चल रहा है जब बाइडन ने इजरेल का दोरा किया था तब इजरेल से जाते हुए वो ये बयान दे कर गए थे कि शुक्रवार को रफा क्रॉसिंग खोल दी जाएगी और राहत समगरी अंदर जाएगी लेकिन इजरेल की तरफ से इस पर कोई बयान नहीं है हलाकि जब इससे पहले भी राफा क्रॉसिंग को खोलने की बात हुई थी तब इजरेल ने वहीं पर एर स्ट्राइक कर दी थी जाहिर सी बात है राफा क्रॉसिंग को खोलना इतना आसान नहीं है क्योंकि इसराइल को डर है कि राहत समगली कहीं गाजा के अंदर से होते हुए आतंकियों की सुरंगों में न पहुँचनाई पहले से इसराइल ये दावा करता रहा है कि पूरी दुनिया ने गाजा को कई सालों में जो मदद धीजी है दरसल वो मदद आतंकियों के पास पहुँची है और उसका इस्तेमाल ऐसी ही सुरंगों को बनाने के लिए किया गया है